हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे 5 Bollywood हीरोइंस के बारे में जो शादी से पहले ही मां बन गई थी। दोस्तों, Bollywood में लव, ब्रेकअप, अफेयर और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के बारे में आपने ना जाने कितने किस्से और कहानियां सुनी होंगी, लेकिन आज हम आपको Bollywood की कुछ दूसरी ही कहानी बताने जा रहे हैं। कहानी उन एक्ट्रेस की जो शादी से पहले ही Pregnant हो गई थीं। पर दोस्तों, शुरू करने से पहले हम आपसे ये ज़रूर कहेंगे कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। इस लिस्ट में नंबर 1 पर है Bollywood की चांदनी यानी Sridevi. Bollywood की हवा हवाई गर्ल Sridevi ने 2 जून 1996 को प्रोड्यूसर बोनी कपूर से शादी की थी। खबरों की माने तो Sridevi ने यह मान लिया था कि जब उन्होंने बोनी कपूर से शादी की थी तो वो उस समय 7 महीने की Pregnant थी। नंबर 2 पर है Konkona Sen Sharma. Konkona Sen Sharma ने अभिनेता रणवीर शोरी से 3 दिसंबर 2010 को एक प्राइवेट फंक्शन में गुपचुप तरीके से शादी कर ली थी। शादी से पहले दोनों एक दूसरे को लंबे समय से डेट कर रहे थे। वहीं 15 मार्च 2011 को Konkona Sen Sharma मां बनी। कुछ समझे दोस्तों, मतलब 3 दिसंबर 2010 को इनकी शादी हुई और 15 मार्च 2011 को इनका बेटा हुआ। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। नंबर 3 पर है Mahima Chaudhary. Bollywood में एक सुपरस्टार के साथ कदम रखने वाली Mahima Chaudhary आज भले ही लाइमलाइट से दूर हों। दोस्तों, Mahima Chaudhary ने एक प्राइवेट सेरेमनी में अपने बॉयफ्रेंड बिजनेसमैन बॉबी चौधरी से शादी की थी और इसकी उन्होंने किसी को कानों कान खबर तक नहीं होने दी। लेकिन खबरों की माने तो महिमा शादी से पहले ही Pregnant हो गई थी और इसीलिए उन्होंने जल्दबाजी में शादी की। नंबर 4 पर है Celina Jaitley. Celina Jaitley ने 23 जुलाई 2011 को अपने बॉयफ्रेंड पीटर हॉक से चुपचाप शादी कर ली थी। खबरों की माने तो सलीना शादी से पहले ही Pregnant हो गई थी और बाद में उन्होंने मार्च 2012 में जुड़वा बच्चों को जन्म दिया। और नंबर 5 पर है नीना गुप्ता। 80s में जब वेस्टइंडीज के cricketer Vivian Richards Caribbean team के साथ इंडिया के टूर पर आए थे तो एक फंक्शन में नीना गुप्ता और विवियन रिचर्ड्स की मुलाकात एक दूसरे से हुई और इस मुलाकात के बाद इन दोनों में प्यार होते देर नहीं लगी। नीना विवियन के प्यार में इस कदर डूब गईं कि उन्हें यह भी याद नहीं रहा कि विवियन पहले से ही शादीशुदा हैं और इसी अफेयर के दौरान नीना Pregnant हो गईं और उन्होंने बेटी मसाबा को जन्म दिया। लेकिन ये दोनों कभी एक दूसरे से शादी नहीं कर पाए और नीना ने अकेले ही अपनी बेटी मसाबा की परवरिश की।
तो दोस्तों, आपको इन अभिनेत्रियों के बारे में जानकर कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर हमारे चैनल हिडन ज्ञान को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।